समुद्र के गहरे पानी में एक मछली का जोड़ा रहा करता था, जिनमें से मेल मछली का नाम मार्लिन था और फीमेल का नाम था केरल। इन्होंने एक गुफा में अपने 400 अंडे दिए थे। अपने बच्चों के नाम रखते वक्त केरल मार्लिन से कहती है कि वो एक बच्चे का नाम नेमो रखेगी। पर एक दिन एक शार्क मछली की नज़र उन दोनों पर पड़ जाती है। मार्लिन अपनी पत्नी से घर में जाने को कहता है, लेकिन केरल अपने बच्चों को बचाने के लिए गुफा की तरफ़ भागती है। शार्क के एक हमले से मार्लिन बेहोश हो जाता है। जब उसकी आँख खुलती है, वो अपनी पत्नी को ढूंढता है, लेकिन वो बड़ी मछली मार्लिन की पत्नी और बच्चों को खा चुकी थी, जिससे मार्लिन बहुत दुखी हो जाता है। पर तभी उसे अपना एक अंडा ज़मीन पर गिरा दिखता है, जिसका नाम वो अपनी पत्नी की याद में नेमो रखता है। कुछ समय बाद नेमो बड़ा हो जाता है और मार्लिन उसे स्कूल ले जाता है। तब कुछ बच्चे अपनी क्लास बंद करके वहाँ से दूर आ जाते हैं तो नेमो भी उनके पीछे पीछे चला जाता है और शरारती बच्चे एक शर्त लगाते हैं कि कौन उतनी दूर जाकर उस चेन को जल्दी से छू के आ सकता है। सभी बच्चे नेमो का मज़ाक बनाने लगते हैं क्योंकि उसका एक पंख छोटा था। तभी वहाँ मार्लिन आ जाता है और नेमो को ज़ोर से डांटने लगता है, जिससे नेमो भी गुस्सा होकर उस चैन को छूने चला जाता है। मार्लिन नेमो को वापस आने को कहता है, पर तभी वहाँ कुछ गोताखोर आ जाते हैं और नेमो को पकड़ लेते हैं। मार्लिन नेमो को बचाने।